Hello everyone, आज tense series में हम बात करेंगे future indefinite या simple future tense की पिछली वीडियो हमें present और past के सारे tenses कवर किये थे और tenses के rules भी कवर किये थे और उनको बनाने का क्या तरीका था यह सब detail में discussion की थी आज हम detail में चर्चा करेंगे future indefinite tense की उसके affirmative, negative, interrogative सारे ही aspects उसमें cover करेंगे तो मेरी request है कि वीडियो में end तक जरूर बने रहें और अभी तक channel को subscribe नहीं किया तो please subscribe the channel और इसके साथ ही जो मेरी पिछली वीडियो जटेंस सीरीज में हैं उनको भी जरूर देखिए तो let us start सबसे पहले जैसे किसी भी tense में पहचान बड़ी जरूरिया कि कौन से ऐसे sentences है जिनको हम categorize करते है future indefinite tense में तो इसमें बहुत important बात है कि हम क्योंकि बात ही future की कर रहे हैं आने वाले time की बात कर रहे हैं तो उसमें जब जैसे हिंदी में अगर बोले तो इन sentences के अंत में गा, गे, गी, etc. आता है जैसे हम school जाएंगे, रमेश खाना खाएगा, आप गाना गाओगे तो यह सब जो sentences हैं बतर फ्यूचर में कोई काम करोगे तो उनको हम categorize करते हैं future indefinite tense में तो उसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने जैसे किसी भी tense में सबसे पहले subject यानि के काम करने वाला फिर आता है will या shall will जो आता है, जो shall आता है वो I और we के साथ आता है बाकी सब के साथ जो आता है will आता है जैसे he, she, it, they, you कोई भी हो उसके साथ will आता है सिरफ first person I और we के साथ shall आता है उसके बार आता है वरव की first form फिर आता है object मतलब जिस काम को किया जाना है तो इसमें सबसे important क्या है हम जो पहले sentence को categorize कर लिए उसके पास बनाना कैसे है इंगिलिश में तो हम school जाएंगे हम मतलब we वी के साथ आना है शल गो जाने को गो first form आने है वरव की गो टू school हमारा हो गया object रमेश खाना खाएगा रमेश अब रमेश जो है वो सिर्फ मैंने बोला था आई और वी के साथ शल आना है बाकी सब के साथ विल आना है रमेश विल आप गाना गाओगे यू यू के साथ भी विल आना है यू विल इस तरह से जो हम बनाते हैं इसमें जैसे शल और वीडियो जो डाली हुई है वील और शल के प्रयोग के उपर वो भी आप जुरूर देखें लेकिन अभी के लिए मैं यह थोड़ा सा इसमें और क्लैरिफाई करना चाहता हूं कि आजकाल की modern जो English है ना उसमें शल का प्रयोग बड़ा काम हो गया है उसमें आप यहां आई और वी के साथ भी जो विल लगा देंगे ना तो वो भी corrective मना जाता है और कई बार जो होता है ने यहां पर विल है इनके साथ लगना है मालो ही है इसके साथ भी शल लगा सकते है वहां यहां कोई command हो तो वैसी जगा पर थ्रेक्ट हो जैसे मैं कहूं he shall not enter my house किसी को बोलू अपने response servant को बोलू keep in mind he shall not enter my house तो वैसे ही के साथ भी लाता है तो यहां पर हम शल लगा सकते हैं जहां command हो threat हो तो ऐसी जो चीजे हैं उनके साथ भी विल का प्रयोग कर सकते हैं even in cases में और विल का प्रयोग इनके साथ भी हम कर सकते हैं आज का लेक और इस जंजट से बचने के लिए कई वरी हम यह भी कर देते हैं ना पता लगता विल लगाया है ना पता लगता शल लगाया है तो आइल डू दिस विल डू दिस जैसे बोलने में भी ऐसे करते हैं और लिखने में भी ऐसे कर देते हैं तो यह तो हमने अफर्मेटिव संटेंस इसस किये थे जिसमें सिम्पल जिसमें ना कोई ना है ना कोई प्रशन है छिन्पल एक रिघ्न डेविड़िए के टेंशर हमने पे हमने तक हमने बात किया था अफर्मेटिव संटेंस इसस को कैसे बनाते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे जैसे हम स्कूल जाएंगे तो अब नेगटिव कैसे बनेगा हम स्कूल नहीं जाएंगे यहां पर ना का प्रयोग हो जाता है नहीं का प्रयोग होता है रमेश खाना नहीं खाएगा आप गाना नहीं गाओगे तो उसकेस में क्या करना है सब्जेक्ट विल या शाल के बाद नोट आ जाना है बागी सेम रहना है वरब की फर्स्ट फॉंप फिर अब्जेक्ट तो इसको कैसे बनाएंगे वी शल नोट रमेश खाना नहीं खाएगा रमेश विल नोट आप गाना नहीं गाओगे यू विल नोट शिंग ए सॉंग तो इस तरह से जो है हमारे जो फ्यूचर इंडेफिनेट में नेगटिव सेंटेंसिस बन जाते हैं अब हम इंटेरोगेटिव यानि के प्रशनात्मक जो संटेंसिस उनके बारे में चर्चा करेंगे तो जैसे हम स्कूल जाएंगे इसका अगर इंटेरोगेटिव बनाना हो तो हम यहीं लिखेंगे क्या हम स्कूल जाएंगे और इसकी जगह पे यह हो गया प्रशन वाला चित क्या रमेश खाना खाएगा क्या आप गाना गाओगे तो यह सारे इंटेरोगेटिव बन गए अब इंग्लिश में इसको कैसे बनाना बड़ा ही सिंपल है जो विल और शल है यह आजेगा पहले उसकी जगह पे सब्जेक्ट ही चला जाएगा बाकी सारा सेम रहना है बतब स्टार्ट ही जो हमारा विल यहां शल से होगा तो जैसे यह था वी शल गो टू स्कूल तो यहां पर क्या हम स्कूल जाएंगे तो आलेगा शल भी गो टू स्कूल क्या रमेश खाना खाएगा विल तो बड़ा असानी से इसको हम बना सकते हैं और कई बार जो होता है हमारे प्रशनात्मक जो संटेंसिस होते हैं उसमें नहीं का प्रयोग भी होता है उनके साथ नेगटिव भी होता है जैसे क्या हम स्कूल नहीं जाएंगे क्या रमेश खाना नहीं खाएगा क्या आप गाना नहीं गाओगे तो इसमें क्या करना है सिर्फ सब्जेक्ट के बाद हमारा नोट एड़ हो जाना जैसे हमने पहले क्या लगाया था वील यह शाल आएगा ना इंट्योगेटी में वील यह शाल फिर सब्जेक्ट सब्जेक्ट के बाद हमारा लग जाना है नोट जैसे विल रमेश नोट इट फूड पहले विल पिर मेश नोट इट फूड विल यू नोट शिंग सोंग शाल भी नोट गो टू स्कूल तो इस तरह से जो हमारे इंटेरोगेटिव और नेगटिव सिंटेंजिज में कठे हो वो हम बना सकते हैं अभी हम देखें हमने जो अभी तक चर्चा की थी उसके मताबिक जब भी हम प्रशन पूछते हैं जैसे क्या हम स्कूल जाएंगे जया हम स्कूल लेकिन बहुत सरे इसे वी प्रशन होते हैं जो जिनके हां या ना में जवाब नहीं होते हैं जो से जैसे mostly शुरू होते हैं जैसे वेर कब और कहां वेन कब वाई क्यों वट क्या और साथ इसके हो भी होता है कैसे तो जैसे अगर यह कहें कि क्या हम स्कूल जाएंगे हम स्कूल कब जाएंगे मालों ठीक है फिर क्या कट जाता है रमेश खाना कहां खाएगा मतर कौन सी जगा पर खाएगा फिर क्या कट जाता है आप गाना क्यों गाओगे मालों इस तरह से तो इसमें कुछ नहीं करना है हमने पहले जैसे बनाया संटेंस है कि वील शाल पहले आ जाता उसके बाद सब्जेक्ट आ जाता है तो यहां पे जो स्टार्ट ही इन वाले वर्ड से होगी जैसे यहां पे हम स्कूल कब जाएंगे तो कब को क्या इंगलिश में बोलते वेन तो आ जाएगा वेन शल वी गो टू स्कूल रमेश खाना कहां खाएगा वेर वेर विल रमेश इट फूड आप गाना क्यों गाओगे वाय वाय विल यू सिंग ए सौंग तो सिंपली इन वर्ड से शुरू करना बाकी वही जो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है उसको वैसे ही रखेंगे तो हमारा जो है जो इन वर्ड से शुरू होने वाला कि वह बन जाएगा फ्रेंड कई बार जो हम फ्यूचर इंडेफिनेट टैंस की जगह पे हम यूज करते हैं गोइंटू मतलब उसका भी शेम होता है यो फ्यूचर की रेफरेंस में हम बात करते हैं तो कब करते हैं वह हम देखेंगे जैसे हमने कोई पका फैसला कर लिया करते हैं जैसे कभी हमने पका इरादा कर लिया कोई है का आदी दूसरे से पूछता कि क्या आपने फैसला कर लिया कि क्या करना है तो उतर मिलता है येस आएं गोइंग तो जोड़ दूंगा तो लेकिन यहां पर हम विल नॉर्मली क्या वाता है आए शाल रिजान न जोड़ यूज़ दूसरे लेकिन यहां पर हम करेंगे इंग गोईंग टू रिजाएंग तो क्यूंकि फैसला हमारा पक्का हो गया है तो आयंग गॉइंग टू जोड़ने वाला हूँ वाला हूं जोड़ दूंगा जब कोई चीज शर्टन बिलकुल पकीसी हो जाए कि खलात को ध्यान में रखते हुए जैसे हम कहें कि there are clouds in the sky, आस्मान में बादल है it is going to rain, it will rain नहीं, it is going to rain तो यहां पे भी हम going to का परियूग करते हुए कई बार future की reference होती है हाला कि वहां पे future indefinite and use होना चाहिए लेकिन हम use करते है present indefinite तो वह देखते हैं कौन सी ऐसी circumstances होती है तो सबसे पहले जहां पे कोई official programs होते है वहां पे time table बेकूल fix होता है, date fix होती है, time fix होता है तब हम present indefinite का use करते हैं तो future indefinite का नहीं use करते हैं यह से the college open zone 31st October जो college है वो 31st October को खुलेगा हम बात करें आने वाले की हम लेकिन यूज करें open मतब present indefinite है हम यह नहीं use करें कि will open दूसरा देखो, the train departs at 6 PM जो train है वो 6 बजे जाएगी उसका time table fix है जाना ही 6 बजे है तो तब हम उसको will depart नहीं लिखते हैं हम लिखते हैं departs जाएगी अई बार जो होता है if, unless, when, while, before, after, until, as, and, as, and, as यह words होते हैं इनके बार हम use करते हैं present indefinite छाला की reference future की भी होती है I won't go out if it rains मैं अगर बरसात होगी तो मैं बार नहीं जाओंगा तो हम यहां use करें I won't go out if it rains it will rain नहीं क्योंकि यह वाले words यहां भी आते हैं हम use करते हैं इसके साथ present indefinite please ring me up as soon as he comes किर्पा करके जैसे ही वो आएगा तो मुझे बताना please ring me up as soon as he comes मतलब हम कहरें वो जब आएगा तो लेकिन हम use करते हैं he comes ना की he will come तो दोस्तों हमने complete discussion की future indefinite tense में तो मैं उमीद करता हूँ कि आपके सारे भी जो भी doubts से इसके बारे में वो clear होगे होंगे और अगर वीडियो पसंद आई हो तो please like, subscribe, share and comment thank you very much